हेलो एंड वेल्कम टू अनकेडमी क्या हल चाल है आप सभी के शुरुवात करें आज के सेशन की सुन पार है आप मुझे ओके ठीक है तो आप सभी जानते हैं आज अनकेडमी इंडिया में यूपिए सी सी की तियारी का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है अगर आप अनकेडमी को सबस्क्राइब करते हो तो मेरे साथ साथ आपको इंडिया के टॉप एडुकेटर से पढ़ने का मुका मिलेगा भुगो लक्षे दो हजार तेईस ओशनोग्राफी चल रहा है हमेशा की तरह मैं बोलूँगा क्लासिस के नौर्स बनाते रहना रेगुलर रिविजन करते रहना मेरा नाम है नवीन तावर एट एर टीचिंग स्पीरियंस है इस एक्सपीरियंस है मंतली करेंट अफेर मेंगजीन का एडिटर रहा हूँ जोगरफी से मास्टर्स यूजी सी नेट जियर एट दोनों क्वालिफाइड हूँ ओनलाइन टीचिंग इस्पीरियंस मौर देन 3000 आर्स है ये मेरा टेलिग्राम चैनल है अनकैडमी अंडर्सकोर नवीन तवर आप सभी बच्चों को अगर बेरी क्लासिस के पीडिएफ चाहिए आने वाली क्लासिस के नॉटिफिकेशन चाहिए सब्स्रिप्शन से पहले आपका कोई भी डाउट है आप इधर मैसेज कर सकते हैं उसके साथ ही साथ कॉम्यूनिटी फीचर्स में आप रेगुलर अपडेट्स के लिए मुझे फोलो कर सकते हैं ये देखिए 10 नवेंबर से है न आपका 2023 के लिए बाइलिंग्वल बैच चल रहा है अनकैडमी का रिजल्ट 2020 का आप रिजल्ट देख सकते हैं बाइस में ये और भी बहतर होगा और उसके साथ ही अगर आपको एडमिशन लेना है सब्स्रिप्शन लेना है आपके सामने ऑप्शन है या थो प्लस ले लिजिए या आइकॉनिक ले लिजिए प्लस में अगर आप ज़र्राल स्टडीज का बाद 61,000 में पढ़ेगा सेम ऐसा आइकोनिक भी 94,000 वाले में मेरे रफ्रेल कोड के बाद 10% डिसकाउंट होगा अगर आपने कॉंबो लेना है जिसमें GS प्लस ऑप्शनल एक साथ GS प्लस ऑप्शनल एक साथ फिर सेम प्लस लो या आइकोनिक लो फॉर एक्जामपल आपने आइकोनिक लिया 18 महीने का 99,000 वाला मेरे रफ्रेल कोड के बाद या आपको पढ़ेगा 89,000 के आसपास पढ़ने वाला है और अगर भुगोल आपका वेकलपिक विशय है तो कुछ सोचना ही नहीं आप मेरे साथ जुड़ जाएए और अपनी तयारी को अंजाम दीजिए यह अनकैडमी सीविल सर्विसिज चेंपियंशिप है बिटा 13 नेमेंबर को होगा 60 मिनट में 50 कुश्चन होंगे 40 करोड रुपे का पूल है उसमें से आपको exciting gifts मिलेंगे स्कॉलर्शिप मिलेगी और टॉप फाइव रैंकर्स को आईएस ओफिसर से मिलनेगा मुका भी मिलेगा जो एक बार के में फीज जमानी कर सकता है यह हमाई में सब्स्रिप्शन ले सकता है उसके साथ ही कंपीट में participate करके आप laptop और दो लाख रुपे तक के प्राइजी जीत सकते हो ओशनोग्राफी चल रहा है हमारा जो कल का topic था हमने जहां end किया था अब आज हम करेंगे ocean currents काफी important topic है UPSC चाहे prelims हो बिटा चाहे prelims हो या means हो और means यह बहुत ही important topic में से एक है ocean currents आगर आपको याद हो UPSC CSE means 2022 में इससे सीधा question आया है माहा सागरिय धाराए और उनका प्रभाव ठीक है करें शुरुवात चलो एक बार like कर दो session को like कर दीजिए जियो अमॉर्फो लोजी भी कराऊंगा बेटा सब कराऊंगा क्या क्या होगा इस session में मैं आपको बता देता हूँ जो हमारी ये series चल रही है बहुत सारे बच्चों को doubt रहता है series में क्या क्या होगा ये जो लक्षे series चल रही है लक्षे है ना 2023 ये जो हमारी geography वाली series है इसमें आपको क्या क्या मिनने वाला है ये आपको इस पस्ट कर देता हूँ समझ जाओ हमने क्लाइमेटलोजी पढ़ लिया इसमें पूरा जलवायू विज्ञान पूरा जलवायू विज्ञान हो गया इसके बाद होगा oceanography इसके बाद होने वाला है oceanography मतलब जो अभी चल रहा है समुद्र विज्ञान इसके बाद होगा आपका cosmology भ्रमान को देखेंगे और geomorphology तो geomorphology ये मैं कराने वाला हूँ don't worry उसके बाद हम करेंगे India geography और सबसे बड़ी बात parallel हमारे test भी conduct होंगे टेस्ट parallel चलेंगे और याद रखना दिसंबर के first week में जो अगला महीना आएगा न दिसंबर का first week आपको back to back तीन से चार टेस्ट मिलेंगे तीन से चार टेस्ट मिलेंगे जो आपके climatology पे oceanography पे और geomorphology पे होंगे तो यह पूरा package रहेगा हमारा तिल दिसंबर यह complete हो जाएगा उसके बाद environment and ecology शुरू कर देगे ठीक है जैसे ही geography complete होगा उसके बाद हम लक्षे 2023 environment को लेके चलेगे environment and ecology यह चलेगा फिर ठीक है कोई डाउट किसी को कोई डाउट नहीं है तो बस पढ़ो 25 से ज़्यादा question आने वाले है 25 के 25 से 30 के 20 question आएंगे जोगरफी प्लास environment and ecology environment and ecology है ना और minimum minimum हम 20 question solve करेंगे सीधा अपनी class से यह मेरा target है कि हम 20 question हमारी इसी class से आएंगे बाकी का 20 आपको बाकी जो आप history पढ़ोगे quality पढ़ोगे economy पढ़ोगे science tech पढ़ोगे I.R पढ़ोगे current affair पढ़ोगे वो बाकी वहाँ से ले आना इस class से minimum 20 question होगे चले तो आज आगे चलते है अब तो महासागरिय धराय क्या है महासागरिय धराव को देखते है definition देखते है महासागरिय धराय आपने बहुत सा नाम सुने होंगे कीसर Atlantic Ocean की currents के बारे में इंडिया नोशन की currents प्रशांत महासागर की धरा तो what is धरा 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 शुद्ध धरा वो वाला धरा नहीं है ये ठीक है ये है महा साग्रिय धराए तो आगे बढ़ने से पहले दो चीज समझ लो मेरे साथ दो बातें समझ लो मेरे साथ ये समुद्र है ये है आपका सी लेवल और ये सी बोटम है आगई बात समझ लो मेरे अब इस समुद्र में दो तरह की धराए आपको देखने को मिलेगी पहली धरा जिसको हम सतही साग्रिय धरा बोलते है कुछ चीज़े ही किलियर कर देता हूं में सतही साग्रिय धरा बोलेंगे और उसके बाद होगी आपकी एक नीचे होगी आपकी गेहन महा साग्रिय धरा चीक है तो जो ये सतेही महा साग्रिय धरा है जो इसके उपर वाले सरफेस पे है 300 मीटर या मैक्सिमम एक हजार मीटर तक मान लो ये जो सतेही साग्रिय धरा है मैक्सिमम मैक्सिमम है ये बिटा मतलब मैक्सिमम अगर होगी maximum उससे नीचे ये जाएगी नी maximum होगी ये ये एक हजार मीटर की गहराई तक एक हजार मीटर की गहराई तक इसका प्रभाव और हमें पता है समुदर की average depth है लगबग 4 से 4.5 हजार मीटर है यानि कि इस एक हजार से नीचे गहराई पर भी मिलेगी वो कौन सी धारा है वो धारा है गहन महा सागरिय धारा ये जो उपर वाली धारा है उपर वाली धारा जो ये चलती है इस पे आपकी trade wind westerlies और easterlies इसका impact है ओके यहां major role ये play करेगी लेकिन जैसे ही आप ज़्यादा गहराई में जाओगे तब तब आपका density और density को प्रभावित करने वाले कारा कौन-कौन से हैं हमने देखा था तापमान और लवणता तो सतही सागरिय धारा और गहन सागरिय धारा दो तरह की धाराई है ओके और जो इस 1000 मीटर से गहराई वाली है वो है आपकी गहन सागरिय धारा एक आप कई बार एक term पढ़ोगे पता नी NCRT में तो शायद नहीं होगा एक शब्द आएगा पिकनो क्लाइन पिकनो क्लाइन पिकनो क्लाइन लेयर ठीक है तो वाट इस दिस पिकनो क्लाइन लेयर क्या है ये पिकनो क्लाइन लेयर उपोशन लिख ले ना बिटा उपोशन वै उशन कटी बन दिये महा साग्रिय छेतरों में महा साग्रिय छेतरों में तीन सो से एक हजार मीटर की गहराई में की गहराई वाली ये आपका एक लेयर है या छेतर बोल दो परत या छेतर जहां घनतू में साग्रिय घनतू में तेजी से परिवर्तन होता है तो कई बार UPSC आपको ये statement लिखके दे सकता है सुन लो बेटा कई बार हो सकता है UPSC ये statement लिखके दे कि जो गहन महा साग्रिय धराए पिक्नो क्लाइन लेयर के नीचे प्रवाहित होती है तो अगर मैं लिखूं गहन महा साग्रिय धरा कहा है ये ये आपकी पिक्नो क्लाइन लेयर के नीचे और ये पिक्नो क्लाइन लेयर क्या है उश्न या उपोश्न कटी बंद्य छेतरों में 300 से 1000 मिटर की गराई वाला छेतर जहां घनातु में तेजी से परिवर्तन होता है याद रहेगा इधर और इधर येस ये लोगई बच्चे कहरें सर थोड़ा साइड हो जाईए हो गए वो बच्चे जो जिन्होंने लास्ट येर मेरे सेशन्स देखे थे उन सभी बच्चों को मैं बोल रहा हूँ या जो अभी नहीं है या आपके संपर्क में है और उनको लग रहा है कि लास्ट येर वाला कर हर मैदान फते और उससे पहले का आरंब और लक्षे सेम है रिपेटिड कंटेंट नहीं मिलेगा ये बाध्यान रखना कुछ चीजे कौमन रहेगी लेकिन हर बार आपको कुछ मिलेगा है इस वाले पैच में कुछ नया था पिछले साल से बहुत अच्छा और अगले साल इससे भी अच्छा ठीक है, तो चलो, इतना हो गया हमारा, तो अब ये है क्या, है क्या, आप देख लेते है, तो क्या है महासागरियद हराए, तो एक निश्चित दिशा में, निश्चित दिशा, समझ रहे हो, जाना किधर है, इधर जाना है, इधर जाना है, इधर जाना है, इधर जाना है, डेर डिरेक्शन में महासागर के जल के प्रवाहित होने की गती को महासागर ये धारा कहते है और जिसे इसकी दिशा के अधार पे इसमें पाए जाने वाली गती के अधार पे और इसके साइज के आकार पर हमने इसको अलग-अलग नामों से जानते है जैसे इसके अलग-अलग टाइप देखो जैसे प्रवहा आपने कई बार नाम सुनाओगा North Atlantic Drift North Atlantic Drift उत्तर Atlantic प्रवाहा प्रवाहा तो यह यह drift, what is this drift? तो टाइप्स है आपके कॉशन करेंट्स के, पहला है drift हम किसको बोलेंगे drift जब, सुननो बिटा कहता है जब साग्रिय सतह मैंने क्या बोला था? मेरे एक्के के शब्द के अंदर परमग्यान चुपा है क्या चुपा है? परमग्यान साग्रिय सतह का मतलब जानगे न बिटा पिक्नो क्लाइन लेयर से नीचे नी उपर वाले हिससे की बात कर रहे है साग्रिय सत्य सत्य ही साग्रिय धरा और गहन साग्रिय धरा कहता है जब साग्रिय सत्य का जल पवन वेग से प्रेरित होकर अग्रसर होता है पवन से अब पवन का वेग मुद्दा आ गया पवन का वेग सपोस करो ट्रेड बिंड है वेस्टरलीज है इस्टरलीज है जो भी पवन है उसके पवन वेग से प्रेरित होगा अब यहाँ पवन वेग पे एक बात सुन लो बिटा पवन वेग पे important point मैं आपको समझाता हूँ आपको क्या लगता है चलो आपके सामने एक statement लिखता हूँ अगर मैं कहता हूँ किसी भी स्थान पे आप यह मान के चलो वेस्टरलीज है पच्छवा है वेस्टरलीज जिनको आप बोलते हो पच्छवा पवने ध्यान से समझना विटा पच्छवा पवने ये वेस्टर लीज है अब मैं कहता हूँ वेस्टर लीज, रोरिंग 40s, फ्यूरियस 50s, श्रिकिंग 60s दक्षनी गुलार्द में चल रही है परम वेग से है ला जितनी तातत थी मान के चलो 100 किलोमेटर प्रती घंटा की स्पीड से इस स्पीड से ये चल रही है ये किसकी स्पीड है? पावन की अब मैं कहूं, महा सागर के ऊपर चल रही है सतही सागरिय जल को खीच के लेके चलती है अपने साथ चलो भई मेरे साथ, सिपाईयो, चलो तो अगर वेस्टर लीज की स्पीड सो किलोमेटर प्रती घंटा है तो जो महा सागरिय जल के अंदर जो गती आपको देखने को मिलेगी वो कितनी होगी? एक्जामपल, अब बताओ तब सागरिय धारा, धारा की स्पीड क्या होगी? धारा की गती बताओ मुझे क्या होगी? सो होगी, एक्सो दस होगी, पचास होगी, सत्तर होगी, साथ होगी, क्या होगी? क्या लगता है आपको? क्या लगता है, तीन सो, सो से कम, मतलब जो ये पवन क्या करती है, ये जो पवने क्या करेगी, महा सागरिय धारा, मतलब घर्षन, खीच के लेके जाएगी, घर्षन के दुआरा, घर्शन के द्वारा तो याद रखना जो पवन वेग है जब महा सागरिय धारा के अंदर जब गती होती है जो पवन के अंदर जो आपका उर्जा है उसका मात्र याद रखना इस पवन उर्जा का इस पवन उर्जा का मात्र दो प्रतिशत से चार प्रतिशत इसका मतलब अब बता दो स्पीड क्या होगी अगर पवन की स्पीड सो किलो मिटर प्रती घंटा है तो महा सागरिय धारा की स्पीड क्या होगी कोई बताएगा मुझे अब दो से चार प्रतिशत बीस से चालिस है ना अभी दो किलो मीटर प्रती घंटा से लेके दो किलो मीटर प्रती घंटा से लेके चार किलो मीटर प्रती घंटा आया कहानी समझ में आप मुद्धा हो गया कलियर आप लोगों को 2 km से लेके 4 km पर आर की स्पीड से चलेगा अगर wind speed कितनी है और अगर wind speed 60 है अगर पवन की गती 60 km प्रति गंटा है तो महा सागरिय धारा की गती कितनी हो जाएगी 1.2 किलो मीटर से लेके 2.4 किलो मीटर 1.2 ही हो गया ना वे 60% का कितना परसेंट 2% हाँ तो 1.2 हो गया वो 2.4 हो जाएगा तो ये बात ध्यान रखना तो आब ये कहता है सुन लो आब ये कहता है कि जब सागरिय सतै का जल पवन के वेग से प्रेडित होकर आगे बढ़ता है तो उसे हम कहते है प्रवाहा इसका सर्वत्तम उधारन है दक्षनी अट्लांटिक में दक्षनी अट्लांटिक प्रवा और उत्तरी अट्लांटिक महासागर में उत्तरी अट्लांटिक प्रभा इसकी गती और सीमा निश्चित नहीं होती गती और सीमा क्या नहीं होगी? निश्चित नहीं होगी कितना स्पीड होगा और कितने छेतर से जाएगी आप ऐसे कोई boundary तैनी कर सकते सेकंड है धारा जब महा सागर का जल एक निश्चित सीमा के अंदर देखो निश्चित सीमा अभी उसकी boundaries उसकी क्या है निश्चित है तीसरा है विशाल धारा बड़ी जब सागर का अत्यधिक जल धरातल ये नदियों के समान जैसे धरातल पे आपको नदी देखने को मिलती है न सिंदू, ब्रह्मपुत्र, गंगा, यमना जब सागर का अत्यधिक जल धरातल पे नदियों के समान एक निश्चित दिशा में गतिशील होता है, उसको कहते है विशाल धारा, जैसे गल्फ स्ट्रीम का आपने नाम सुना होगा, गल्फ स्ट्रीम, तो स्ट्रीम, ड्रिफ्ट, करंट, सबसे जादा गति किसमें मिलती है आपकी स्ट्रीम के अंदर, आगे चले, अब धाराओ को हम उनने उनके गुनों के आधार पे दो कैटेगरी में रखा, एक गरम जल्धारा और एक ठंडी जल्धारा, गरम जल्धारा जिसका तापमान आसपास के छेतर से जादा हो, और ठंडी जल्धारा जिसका तापमान आसपास के छेतर से कम हो, तो तापमान के आधार पे आपने धाराओं को दो कैटेगरी में डिवाइड किया, याद रखना, दो कैटेगरी में, पहली है warm current, जिसको diagram पे, अगर आपको atlas के उपर देखोगे, इसको red color से दिखाया जाएगा है, red color दिखाते है maximum इसको, तो जो धाराए गरम छेतरों से, थंडे छेतरों की और चलती है, उन् का तापमान मार्ग में आने वाले जल के तापमान की तुलना में जादा होता है, इसलिए इनको हमने गरम जल धारा बोला, आता है, याद रखना बिटा है, इसको गरम जल धारा क्यों बोले, क्योंकि इसके जल का temperature, आसपास का जो temperature है ना, उससे जादा होता है, तो ये गरम color वाली दिख रही है ये ब्राजील, North Equatorial, Equatorial Counter, South Equatorial, Gulf Stream, North Atlantic Current, Norwegian Current, ये सब के सब क्या है? Equatorial, South Equatorial, और देखो यहां पे अगुल हास, सोमाली, ये सब की सब क्या है? गरम जल्धाराए, में नजर आ रही है जैसे बैंगुला हो गई ये ब्लू कलर में ये ठंडी है इधर ये केनारी है ये ठंडी है इसके बाद ये लेबराडोर की धारा ये ठंडी जल धारा है इस्ट ग्रीन लेंड करंट ये ठंडी जल धारा है इधर कैलिफॉर्निया को देखो ये ठंडी जल ध इधर ओयोशियो की धारा ये आपकी ठंडी जल धारा तो रैड और ब्लू कलर से दिखाई गई है रैड वाली वाम करंड और ब्लू वाली आपकी ठंडी जल धारा चीक है ये डाइग्राम आप एक बार देख लेना इसको पढ़ाऊंगा ये सब एक एक करके सब पढ़ाने वाला हूँ जैसे कैलिफोर्निया है सही कुतराज अमेरिका के पश्चिमी तट पे ये देखो कैलिफोर्निया की ठंडी जल धारा ये क्यूं है कैसे बनी क्या कारण है आने वाली क्लासिज में हम देखने वाले हैं डोंट वरी अभी तो सिर्फ देखो अभी आप ये मान के चलो जैसे बिहाशादियों में लेके जाते हैं अभी आपका सिर्फ नाम से परिचे कराया जा रहा है इसका नाम एक्स है इसका नाम वाई है इसका नाम जैड है बस बिद्कत वाली बात नहीं, बोलेंगे गल्फ स्ट्रीम थोड़ा गरम मिजाज की है, तो गरम मिजाज कैसे हुआ, थंड़ा मिजाज कैसे हुआ, इनका इंपेक्ट क्या है, ठीक है, वो अभी देखेंगे हम, आने वाली क्लासिज में, आज तो सिर्फ हम धाराये देख रहे है फंडी धार आये, cold current जो धार आये ठंडे छेतरों से गरम Кए ओर चलती है उनें कहते हैं थंडी धार आये ये प्राखे धृवा से भूमद्य रेखा की ओर चलती है और ये धार आये जिन छेतरों में चलती है वहाँ के temperature को घटा देगी गटा देगी या नहीं गटाएगी समझो just एक मैं आपको एक चीज समझा देता हूँ समझ लो बेटा मेरे साथ एक point आपको clear कर देता हूँ आज ये लो ये मान के चलो वैसे तो आप ऐसे मान के चलते हो ऐसे देखते हो आप ये 0 degree ये 90 degree north और ये 90 degree south आप ऐसे देखते हो मैं इसको ऐसे घुमा दे रहा हूँ घुमाने का मतलब क्या है हम इसको ऐसे लेंगे ये 0 degree ओके ये 90 degree south और ये 90 degree north ऐसा क्यों गुमा है समुदर है ना दिखाना पड़ेगा आपको और ये आपका समुदर है समझ लेना पिटा समझ ना इसको समझो गरम इधर सतेही जल गरम है गरम होके फैलेगा विश्वत रेखा पे temperature जादा है यहां से जल इधर आएगा ओके इधर जल थंडा है थंडा है नीचे की और भारी और बैठेगा तो ये गया और ये किधर जा रहा है बैठता है और ये equator ये balance करने के लिए equator की और चलेगा और यहां से अगर ये जल डिस्प्लेस होगा ये वापस उपर आ जाएगा सेम आपका इधर भी हो रहा है उपर ये गरम जल ध्रुवो की और इधर थंडा जल नीचे बैठता है और नीचे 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 कहां चल रहा है देखो याद रखना बिटा ये surface है दिस इस sea surface और दिस इस sea bottom ये कहानी समझ में आ रही है कहानी समझ में आ रही है तो जैसे यहां जैसे क्या तरहेगी पव ने आपकी trade wind, westerlies, easterlies इस surface के water को लेके जाएगी नीचे से उसकी कमी को पूरा करने के लिए ये पानी का क्या होगा उद्वेलन होगा ये बात समझ में आई आपको तो इसको तो जो नीचे जा रहा है इसको हम बोलते हैं down wailing और जो ये उपर की और आ रहा है इसको बोलते हैं upwailing और आपने सुना होगा cold water upwailing अब एक चीज़ देखो कल मैंने आपको क्या बताया था मैंने कल आपको ये बताया था कि महासाग्रिये जल की लवनता को महासाग्रिये जल के गुनों को प्रभावित करने में वायू मंडलिये गैसो का भी रोल होता है बताया था ये मैंने नहीं बता दो मुझे कल मैंने बोला था ना वायू मंडल की कुछ gases जो आप जब वायू मंडल इंटरेक्ट करता है किसके साथ जल के साथ तो कुछ gases उसके अंदर dissolve हो जाती है dissolve हो जाती है होगी या नहीं बताओ मुझे तो यहाँ पे क्या हुआ atmosphere ने interact किया oxygen इस सते ही जल में घुल गई और ये down whaling के दुआरा ये oxygen bottom में पहुँच गई और bottom में जितने भी जीव जन्तु है समझ लो कुछ चीज़े यहीं समझा दे रहा हूँ क्योंकि बाद में कई बार मैं भी भूल जाता हूँ अभी ताजा ताजा है आपको सब समझ में आ जाएगा अब ये जो down whaling हुई यहाँ पे benthose रह रहे है benthose का मतलब वो जीव जो महासागर की तली में रह रहे है पूरे महासागर की तली में रहने वाले जीव तो आपको प्रशन उठता होगा की ये जो महासागर की तली में रहने वाले जीवों को oxygen कहां से मिलती है ये down whaling के प्रोसेस से oxygen dissolve हुई नीचे आई distribute हो गई dissolve हुई नीचे आई और इस bottom layer में आपको oxygen मिलता है यहाँ पे जो आपको oxygen मिलता है ये oxygen किसकी विज़े से मिलता है down whaling से किससे मिलता है oxygen down whaling से ठेक है रुको एड़ो इतनी कहानी समझ में आ गई समझ में आई ये कहानी इससे आगे की picture देखनी है अभी geography और environment एक साथ mix हो रहे है ये काम में यहीं करूँगा क्योंकि जब मैं आपको उधर environment और ecology पढ़ाऊंगा मैं बोलूँगा benthose के लिए water का down whaling होना जरूरी है क्योंकि वो oxygen सप्लाई करेगा तो ये down whaling वाला concept अभी geography और environment पैरलल चल रहे है इससे आगे की कहानी समझनी है क्लास के प्रती अपनी नेतिक जिम्मेदारी निभाओ अगर इससे आगे की कहानी समझनी है तो क्लास के प्रती अपनी नेतिक जिम्मेदारी निभाओ लाइक कीजिए क्लास को ठीक है आते ही लाइक कर देते हैं देख लेते हैं जैसे ही बोलेंगे नमीन सर लाइक कर दो शेर कर दोगे एक बटन दवाने में लाइक का पता नहीं क्या प्रोब्लम है अरे भाई आप I.S. बन जाओगे उसका क्रेडिट थोड़ी न मांग रहे है हम तो ये बोल रहे हैं अच्छा कंटेंट है मिल रहा है उसको एप्रिशेट करो कल को आप भी चाओगे कि आप अच्छा काम करें तो देश, सरकार, लोग उसको एप्रिशेट करें नहीं आपके अंदर नहीं एप्रिशेशन की रिमांड आप भी तो चाओगे ना मैं कलेक्टर हूँ, मैं SP हूँ, मैंने देखो ये कर दिया और सब आपको बोले कर दिया तो कौनसी बड़ी बात कर दी, आपको बुरा लगेगा ना सेम चीज है बेटा आजओ, अब आगे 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 देखो अब ये समुद्र का जल है यहाँ पे बहुत सारे जीव जन्तू, बहुत सारे प्लांट्स है ना, प्लांट्स है तो जब भी ये पानी उपर की और आएगा नीचे से उपर की और आएगा तो अपने साथ बहुत सारे निट्रिश बहुत, जब भी अपवेलिंग होगी अपने साथ बहुत सारे पोशको को लेकर आएगा उपर पोशको को लेकर आएगा अब ये पोशक आएंगे तो इस पे जितने भी आपके समुदरी जीव है उनके लिए समुदरी जीवों के लिए के लिए क्या होता है लाब प्रद है ये तो याद रखना दुनिया में जहां जहां पे आपको cold water upvailing के छेतर मिलेंगे वो nutrition वाले छेतर है उदर आपका marine life या fishing के लिए बड़े ideal छेतर होते है इस इस क्लियर ये कहानी समझ में आ रही है न आपको ये कहानी समझ में आ रही है अब इस कहानी का एक और पक्ष देखो इस का मतलब सुनो यहां से यहां से यह वाला water जब तक displace नहीं होगा यहां से surface का water जब तक displace नहीं होगा तब तक upvailing नहीं होगी याद करो आपको मैंने अल नीनो याद है ना अल नीनो ट्रेड विंड हमारी कमजोर पड़ गई थी कमजोर पड़ गई थी पड़ी थी कमजोर या नहीं तो water displace नहीं हो रहा था displace नहीं हो रहा था तो upvailing भी नहीं हो रही थी ला नीना में क्या था ज्यादा displace हो रहा था ज्यादा upvailing हो रही थी ठीक है upvailing मतलब जलका शीत जलका उपर की और उठना अब भाई निशान लगाया हो गया ना पानी है ये ये पानी उपर की और उठ रहा है समुद्र से समुद्र के bottom से समुद्र के surface पे आ रहा है पानी चलो ये जिसको समझ में आ जाए ठीक है बना ले ना भाई मैं वो कर लेता हूँ अपना काम निभा लेता हूँ अच्छी सी picture खिचा लेता हूँ ये ना वो पीटी वाला एक्जाम होगा ना कोश्चन आएगा तो दिखाने में काम आएगा मुझे चलो तो अब कहता है जो ये महा साग्रिये कहता है जो महा साग्रिये धाराओं की उत्पत्ती और इनकी गती को प्रभावित करने वाले कारक कौन से है कैसे उत्पन होती है ये ठीक है सेम कोश्चन था UPSC CSC मेंस 2022 ये ही कोश्चन था तो महा साग्रिये धाराओं की उत्पत्ती के कारणों को हमने तीन कैटेगरी में रखा है पहली कैटेगरी है प्रत्वी के परिभ्रमन से संबंदित कारक यानि के रोटेशन है बिटा परिभ्रमन का मतलब रोटेशन सेकिंड है वाहिय समुद्री कारक एक्स्टरनल फैक्टर हो गए एक्स्टरनल ओशनिक फैक्टर और तीसरा है धाराओं की दिशा को प्रभावित करने वाले कारक तो बेसिकली तीन हैडिंग हो गई आपकी धाराओं की दिशा को प्रभावित करने वाले कारक वाहिय समुद्री कारक अच्छा उसके बाद एक और कारक आएगे और भी आएगे एक और कारक है कहां गया भाई इतनी जल्दी कहां छुप गया सागर से संबंदित कारक चार कारक है आपके चार कारक तो पहला परी भ्रहमन संबंदित कारक वाहिय समुद्री कारक और उसके बाद है सागर से संबंदित कारक और धाराओं की दिशा को परिवर्दित करने वाले कारक एके करके देखते है प्रत्वी के रोटेशन का क्या इंपेक्ट है आप जानते हो प्रत्वी क्या करती है वैस्ट से इस्ट की और रोटेट करती है रोटेट करती है तो घुर्नन के कारण एक विक्षेपन पैदा होता है होगा या नहीं तो उस विक्षेपन से धाराओ की उत्री गुलार्द में दाई और दक्षनी गुलार्द में बाई और मुड़ गई थी सेम ऐसे ही समुद्री धराये भी उत्री गुलार्द में दाई और और दक्षनी गुलार्द में बाई और मुड़ेगी ये देखो कहा मुड़ गई बेटा उत्री गुलार्द में दाई और कुन से factor काम कर रहे है वायूदाब एयर प्रेशर पवनों की direction क्या direction है वासपोथ सर्जन evaporation कैसा और वर्षन कैसे है यह सब को detail में बताऊंगा don't worry चारो कारकों को detail में बताऊंगा वाहिए समुदरी कारक फिर धाराओं की दिशा को प्रभावित करने वाले कारक धाराओं की दिशा को प्रभावित करने वाले कारक का मतलब क्या है सब्सक्राइगी तो तट इसको क्या कर देगा modify करतेगा भाई आदे इधर जाओ आदे इधर जाओ तो तट की दिशा और उसका आकार कैसा है तो समुदरी धाराओं की दिशा को प्रभावित करेगा यह इसने का फिर तल में आकरती कैसी है आकरती का मतलब सपोज करो वो बहुत सारी रिजिज थी ना रिजिज वो कटक आ रही है उपर की और काफी बड़ी कटक है तो कटक आई तो कटक इधर से धाराई बोली चलो मेरे साथ साथ फिर मौसम में परिवर्तन और प्रत्वी का परिभ्रामन देखो याद रखना बेटा यहाँ पे प्रत्थी यूपीसी आपसे सुनो यार बड़ा इंपोर्टेंट चीज है यह थोड़ा सा एक बार गहरी सांस ले लो चीजे ओवरलैप ना हो जाए सुनो बेटा इस हैडिंग देखो हैडिंग क्या है दिशा को प्रभावित करने वाले कारक अगर यूपीसी आपसे डारेक्शन की आकरती उसके बोटम में कैसी आकरतिया है तीसरा मैंने बताया था दिशा मौसमी परिवर्दन मांसून जानते हो ना ग्रिशम कालीन मांसून की दिशा यह शीत कालीन उत्तरपूर्वी मांसून की दिशा यह तो पावन की दिशा चेंज हुई तो धराव की दिशा चेंज तो अगर UPSC statement देता है धाराओं की दिशा को प्रभावित करने वाले कारक तो यह चारों कारक है अगर उत्पत्ती की बात करता है याद रखना भीटा इस इस डारेक्शन और यह वाले कारक कौन से है उत्पत्ती और गती मिक्स तो नहीं होगा न याद है उधर डिरेक्शन है और इधर उत्पत्ती के कारक है चलो एके करके अब यह देखते है वाहिये समुद्री कारक के अंदर क्या क्या है इसके अंदर हम देखेंगे वायू मंडल का दबाओ क्या रोल प्ले करता है विंड डिरेक्शन वर्षा व भावित करेंगे चलो पहले देखते है वायूदाब कार आप बात बताओ जहां पर एक स्थान ए है एक स्थान B है इधर अप्र जल किदर ऊपर होगा बताओ ये A स्थान ये B स्थान इधर air pressure ज़्यादा इधर air pressure कम तो समुद्र का जल ये समुद्र के स्थान है तो किदर उपर होगा इधर उपर होगा या इधर उपर होगा This is A, this is B ज़्यादा इधर air pressure कम है उधर जल का तल उपर होगा ये ही कह रहा है तो air pressure की बात देख लो बिटा कहता है साग्रिये जल पर वायूदाब अधिक होगा तो वहाँ जल के आयतन में कमी होगी और जल का तल नीचे चला जाएगा तो वायूदाब अधिक है तो जल का तल नीचे है इसके विप्रीत अगर वायूदाब कम है तो जल का तल उपर यानि के जल उच तल हो जाएगा ठेक है फिर हवाई हवाई बताओ हवाई तो जिधर चलेगी उधर ही लेके चल पड़ेगी घर्षन के साथ गसीट के लेके चलेगी तो धराओ की उत्पत्ती में हवाई की भूमी का अत्यधिक महत्पून है पर्टिकुलरली कौन सी धरा सतेही याद रखना सतेही महासागरिय धरा महासागरिय धरा हवाई की या हम इसको और रिफाइंड करूं मैं पवन लिख देता हूँ विन पवनों की भूमी का अत्यधिक महत्पून होती है जब ये पवने सागरिय जल के उपर घर्षन उत्पन करती है तब अपने साथ लेके चलती है और पवन उर्जा का पवन उर्जा का मैंने आपको क्या बताया सिर्फ 2 से 4 परतिशत ही ट्रांसफर होता है 2 से 4 परतिशत 2 से 4 परतिशत ही है तो आप ये समझ लेना कि ऐसा नहीं कि समूदर में धारा है चल रही है 1.500 किलोमीटर प्रती गंटा की स्पीड से तो आपको तो कुछ करना ही नहीं है फिर इंजन विंजन की जरूत क्या थी ऐसी डाल दो कोई भी ना हो बैठ जाओ लेगी डेड़ सो किलोमेटर प्रतीकन डगी स्पीड से आपको पर इंजन की तो फिर भी जरूत वरूत पड़ेगी या नहीं ठीक है वो तो फिर बिल्कुल ऐसा हो जाएगा छोटा सा बच्चा नहीं बैठता धलान पर बैठ जाता अपनी उस साइकिल को लेके है ना धलान के साथ ही वो कोई ब्रेक नी कोई कंट्रोल नी भागे जा रही है फिर तो जो होना है आप जानते ही हो तो हवाओ से प्रेरित धाराए कहता है अब हवाओं से धाराय प्रेडित हुई और महा दीपिये तटों तक पहुंचती है और तट पर जल की मात्रा अधिक होने पर नई धाराओं की उत्पत्ती होगी मतलब यह मान के चलो यह मान के चलो यह दक्षिन अमेरिका दिस इस अफरीका ओके यहां से पवने चल रही है इस उपरी जल को लेके इधर आई इधर जमा कर दिया इधर जमा होता चला गया तो इससे क्या हुआ कहते हैं यहां जादा जल जमा होता है जादा जल की मात्रा होती है तो नई धाराय यहां से चलने लगती है तो तट पर जादा मात्रा में जल हो जाएगा तो नई धराओ की उत्पत्ती हो जाती है और वाशपी करण के बारे में क्या कहता है वाशपी करण वाशपी करण वो चीज याद रखना बेटा दो चीजे वो याद बिल्कुल मत भूलना लवनता और तापमान का पवनों के साथ जो संबंध है वो बिल्कुल मत भूलना साफ लिख देता हूं महा सागरिय लवनता प्लस महा सागरिय तापमान ये जो मैंने कल आपको कल और परसों की क्लासिस में कराये थे इन दोनों का पवन के साथ जो रिलेशन्शिप था पवनों के साथ संबंध वो भूल मत जाना वो एक्जाम के point of view से important है UPSC बहुत question पूछता है उससे अब कहता है सागरिय अब कहता है वाशपी करण तापमान जादा है evaporation जादा होगा तो परिणाम सरूप क्या होगा evaporation जादा है तो लवनता में व्रद्धी देखो कल मैंने दो चीज बताई थी evaporation जादा है तो लवनता में व्रद्धी और लवनता में व्रद्धी है तो evaporation कम कल बताया था मैंने आपको लवनता में व्रद्धी होती है और लवनता में व्रद्धी होने का मतलब उसका density बढ़ गया तो वो नीचे की और जाएगा लवनता अधिक होने से घनत में व्रध्धी होती है और घनत में व्रध्धी होता है तो आप पिक्नो क्लाइन लेयर के नीचे जो मूवमेंट होता है उसको बढ़ावा देगा Next वर्षन वर्षन आप जानते हो वर्षा से जादा जल की प्राप्ती जादा जल होगा तो सी लेवल उपर हो गया ओके सी लेवल उपर हो गया यानि के जादा जल की प्राप्ती इधर जादा जल है जिधर जल कम है तो अधिक जल से कम जल की ओड़ जाएगा तो आदिक वर्षा वाले भागों में जल की सतय उपर होती है और धारन के रूप में कहता है विश्वत रेख्य भागों में जादा वर्षा होती है जल की सतय उची है परिणाम सुरूप जल का प्रवाह जल आदिख्य छेतर से विश्वत रेखा छेतर से दुरूवय छेतरों की और होता है इसलिए विश्वत रेख्य जल धाराय उच अक्षान्चों की और प्रेरित होती है नेक्स्ट प्रचलित पावने कहता है प्रचलित पवने जब सागर के उपर से गुजरेगी तो घर्शन के द्वारा उसको अपने साथ खीच के लेके चलती है और धाराओ को जनम देती है और बेसिकली जो भी होगा ये धाराए इस्थाई पवनों की बात कर रहें बिटा ट्रेड विंड वेस्टरलीज और इस्टरलीज उसके बाद कहता है उशन कटी बंदों में उशन कटी बंद 30 से 35 नौर्थ से 30 से 35 साउथ की बात कर रहा है या 27 उत्तर से 27 दक्षिन के बीच में कहता है कर्क और मकर रिखाओ के बीच में ट्रेड विंड चलती है और ट्रेड विंड की डिरेक्शन होती है इसलिए भुमद्य रेखा के उत्तर और भुमद्य रेखा के दक्षिन में पूर्व से फश्शिम की और धराये चलेगी कैसे ये कुछ ऐसे है अब ही इधर कहता है यहाँ पे चल रही है आपकी ट्रेड विंड यह ट्रेड विंड और यहाँ पे फिर आपकी चलेगी वेस्ट अर्लीज यह आपकी चलेगी वेस्ट अर्लीज पता है यह आपको कंसेप्ट तो कई बार इसको हम देख चुके पढ़ चुके ठीक है तो क्या कर रही है यह पूर्व से इधर से इधर की ओर चल रही है पूर्व से पश्चिम की ओर चल रही है तो यह देख लीजिए ट्रेड विंड यह ट्रेड विंड पूर्व से पश्चिम की ओर पूर्व से पश्चिम की ओर महा सागरों के पूर्वी छेतर का जल महा सागरों के पश्चिमी छेतर में या महा दीपों के पश्चिम से महा दीप के पूर्व में वो concept याद रखना भूल मत जाना सेकिंड कहता है सितोशन कटी बंद में पच्छुआ पावने चलती है west से east की ओर ओके तो यह देख लो यहां देखो यह वेस्टर लीज है इधर से इधर चल रही है इधर का जल लेके जाएगी इधर इधर का जल लेके जाएगी इधर ओके अब है सागर से संबंदित कारक सागर से संबंदित सागर के अंदर क्या चल रहा है सागर के अंदर कारक काईता है दाब प्रवनता, अरे क्या हुआ, दाब प्रवनता, प्रेशर ग्रेडियंट, तापमान में भिनता, लवनता में अंतर, तब ही आप समझ गए, महा सागर के भौतिक गुनों की बात कर रहा है, तो इससे क्या होगा, इससे देख लो, तापमान में भिनता से क्या होगा, अगर temperature, water के temperature का difference है, तो गरम जल फैलेगा, विश्वत रेका से धुरूवो की और जाएगा, गरम जल फैलता है और ठंडा जल सिक उड़ता है, तो इसलिए कटी बंदिय जल, यानि कि उशन कटी बंदो का जल सतय से फैल कर धुरूवो की और जा रहा है, और संतूलन के लिए धुरूवो का जल सतय के नीचे से आता है, यह मैंने आपको कहानी समझा दिती, यह कहानी मैंने आपको पहले ही समझा दिती, इस इक्वेटर, 90 डिग्री साउथ, 90 डिग्री नौर्थ, इधर वाला जल जा रहा है, इधर, और डाउन वेलिंग था ये अपवेलिंग था डाउन वेलिंग अपवेलिंग ये बता दिया मैंने ठीक है तो संतूलन के लिए धुरूवय जल सतय के नीचे नीचे विश्वत रेखा की और चलता है अभी climate change में बड़ा important role रहेगा बेटा इसका ध्यान रखना climate pattern पे इसका बड़ा impact होने वाला है इस diagram का बड़ा impact होने वाला है पढ़ाऊंगा आपको थोड़ा सा patience रखना जबरदस impact होने वाला है इसका फिर लवनता में अंतर देखो लवनता युक्त जल का घनतव जादा है जादा घनतव का जल नीचे की ओर जाएगा कम घनतव वाला जल उपर की ओर रहेगा लवनता में अंतर होने पर भी जल में संचलन होता है अधिक लवनता से जल का घनतव बढ़ेगा तली में बैठेगा कम लवनता वाला जल उपर की और आ जाएगा उद्वेलित होता है इस परकार कम लवनता की दिशा से सतह की धारा और अधिक लवनता की दिशा से अधे सागरिये धारा उत्पन होती है समझ लो ये समझाया था मैंने अपवेलिंग अधिक लवनता की दिशा से और घनतु में अंतर तो घनतु में अंतर मैंने कल भी बताया था घनतु में अंतर तीन कारणों से आ सकता है तापमान, दाव और लवनता और यह सब आपस में इंटरकनेक्टेड है तो घनतु में असमानता पाई जाती है इन सभी कारणों के कारण देखो जादा है टेंपरेचर जादा है इवैपरेशन जादा लवनी करन जादा जलका भारी होना घनत बढ़ना नीचे की और बैठना शुरू हो जाएगा सागर में उपर से नीचे जाने पर उपर से और दूसरी बात बेटा सागर में देखो यह अगर मैंने कहा साड़े चार हजार मीटर इसकी एवरेज डेप्थ है तो हर उपर वाली लेयर का दबाओ नीचे वाली लेयर पे भी तो पढ़ रहा है हर उपर वाली लेयर का दबाओ नीचे वाली लेयर पे पढ़ रहा है पढ़ रहा है या नहीं तो इससे क्या होगा दबाओ बढ़ता जात है यह बिल्कुल ऐसे है एक के ऊपर दूसरा दूसरे के ऊपर तीसरा तीस अब नीचे वाला तो भाई दबाओं मानेगा या नहीं मानेगा वो ही है तो दाब बढ़ता है तो घना तो भी अधिक हो जाता है इस परकार सागरों में उपरी भाग में जल हलका होता है और गहराई में भारी जल होता है परिनाम सरूप जल में लंबुवत गती उत्पन हो जाती है एक चीज मैं आपको यहाँ रिकोल करा देता हूँ एक चीज मुझे बताना जराब एक चीज बताओ मुझे यह गरम जल है बेटा और एक है यह वाला है ठंडा जल इस इस कॉल्ड ठेक है अब इसके उपर से भी पावने चल रही है है ना इसके उपर से पावने चलती है पावन चला दो किसी रंग की भी इसके उपर से चल रही है पावने इसके उपर से भी पावने चल रही है अब आप मुझे बताओ किन पावनों के अंदर आदरता जादा होने की संभावना है इन पावनों के अंदर इनको हम बोलेंगे यह A मान लिया इसको मान लिया B क्यो? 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 ऐसा क्यो? कारण बतादो आप मुझे यह तो मैं मान रहा हूँ आप NO कर रहे हो, YES कर रहे हो कारण बताईए मुझे कारण कारण बतादो आप मुझे कारण कारण बतादो आप मुझे कारण तो यह इन पवनों के यह पवने आद्र और गर्म होगी यह पवने ठंडी और शुश्क अब जस्ट इमेजिन आ जाओ YES यहाँ पे आपका एक डैजर्ट है नाम याद है कालाहारी कालाहारी मरुस्तल और यहां पे एक धारा बेटि ए ठंडी धारा एक ठंडी समुदरी धारा है कौन बताएगा इस समुदरी धारा का नाम मैंने B लिखा है बताओ कौन सी ठंडी समुद्री धरा है कौन सी ठंडी समुद्री धरा है पेरू, पेरू कैसे होगी भाई यहां पे पेरू कैसे हो जाएगी बताओ बैंगुला, येस बैंगुला है बिटा इदर, बैंगुला ठंडी है यह सेम सेम दक्षिन अमेरिका में अटकामा दक्षिन अमेरिका के अंदर अटकामा डेजर्ट ठीक है, दक्षिन अमेरिका है अटकामा डेजर्ट अटकामा मरुस्थल कौन सी ठंडी धरा है याँ पे, बताओ येस, पेरू, बहुत बढ़िया ये याद रखना बेटा अलिमिनेशन में हो सकता है ये आपको हेल्प करे ऐसे ऐसे कंसेप्ट आपको चीजों को समझने में पहली बात आपकी अंडरस्टेंडिंग को बेटर करेंगे एक तो आपकी अंडरस्टेंडिंग इंप्रूव होगी दूसरा आपको अगर कोई option eliminate करना होगा तो elimination में भी ये सारी चीज़े आपको help करेगी ठीक है चलो तो कहते हैं घनतु में भिंता के कारण जल में लंबवत गती होगी लंबवत गती होगी चलो ठीक है फिर क्या है फिर आया महा सागरिय धाराओ के रभाओ तो महा सागरिय धाराओ के हम जो basically जो इसके प्रभाओ देखने वाले तीन प्रभाओ देखेंगे हम पहला प्रभाओ बेटा क्या प्रभाओ पड़ेगा इन महा सागरिय यह तो तटिये, सुरी, छेत्र की जलवाईू वे मौसम के मौसम पर पड़ेगा, दूसरा, सागरिये, जीवों के उपर क्या प्रभाव पड़ेगा इसका, तीसरा, मत्से, मत्से, उद्योग पर क्या प्रभाव पड़ेगा इसका, और चोथा, हम देखेंगे, व्यापार पर प्रभाव, ये चार हमारे मेन हेडिंग होगे, जिस पे हम महा सागरिय धराओ के प्रभाव को देखेंगे, अब, अब, सुनो, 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 एक स्टेटमेंट दे रहा हूँ, ऐसे ही, ऐसे ही खेल रहे थोड़ा सा, नॉलिज के साथ ऐसे, वो बच्पन में नहीं खेला खेल, ये बोल उसके पाले में, उसने उसको फैक दी, उसने लपक ली, ऐसा एक खेल ख खेलते हैं, एक knowledge game खेलते हैं, मैं अगर एक statement लिखता हूँ, सुनो, एक statement लिख रहा हूँ बेटा, देखो, एक statement, महा सागरिये धराए, तटिये छेतरों पर, प्रतिकूल, प्रभाव, डालती है, yes, और, no, सौच समझ के जवाब देना, with example पूछूँगा आप से, बता दो, प्रतिकूल, जो बच्चे बोल रहे है, yes, जो बच्चे बोल रहे है, yes, जिन बच्चों का जवाब आ रहा है, yes, तो मैं पूछता हूँ, क्यों, और कैसे, गुमाओ अपने दिमाग की फिरकी, क्यों, और कैसे, क्यों, तट के कटाओ, ये लो, कुछ बच्चे होश्यार हो रहे थे, आप बताओ, अब बताओ, तट ये छेतरों की जलवाईयू पर प्रतिकूल प्रभाव डालती है, तट ये छेतर छोड़ दिया, क्योंकि बच्चे इरोजन में चले गए थे, मैं आप पूछ रहा हूँ, जलवाईयू के रेफरेंस में, आप बताओ, नहीं मिल रहा, सोच नहीं पारे, देखो, अगर ये पहली बात, स्टेट्मेंट्स को ध्यान से पढ़ना UPSC आपसे पूछ क्या रहा है, देखो, महा सागरिय धाराओ, इसने पूछा क्या महा सागरिय धाराओ की, महा सागरिय धाराओ, तटिये छेतरों की जलवाईयू पर प्रतिकूल प्रभाव डालती है, आपके दिमाग में गल्फ स्ट्रीम पश्चिमी इरोप के तटों को साल बर सर्दियों में खुला रख प्रतिकूल प्रभाव नहीं डालती, लेकिन ऐसा नहीं है, प्रतिकूल प्रभाव डालती है, इसका मतलब क्या है, आपको क्या समझना है, आपको समझना है कि जो ये महा सागरिय धाराओ है, ये जो महा सागरिय धाराओ है, ये तटिये छेतरों के लिए लाब दायक भी है, और दूसरा ये हानी कारक भी है harmful भी है और beneficial भी है दोनों लेकिन यहाँ no जवाब देने का मतलब यह हो जाता कि हमने इनका हानी कारक इनको माना ही नहीं उसने पूछा क्या हानी कारक होती है येस होती है अब example अब example देखो अब देखो example असली खेल तो बटा example का ही है ना पुरा का पुरा खेल ही example का है पुरा खेल ही example का है अब समझो बेटा गल्फ इस्ट्रीम की कहानी देखो गल्फ इस्ट्रीम कहानी गल्फ इस्ट्रीम की गल्फ इस्ट्रीम गल्फ इस्ट्रीम गल्फ इस्ट्रीम गल्फ इस्ट्रीम गल्फ इस्ट्रीम ये देखो इसकी कहानी ये है आपकी गल्फ इस्ट्रीम और यह गल्फ इस्ट्रीम नोर्थ अटलांटिक डिफ्ट के नाम से जाती है यूरॉप के अंदर अब समझो कहता है जब ग्रिशम काल होता है कहता है यह गल्फ इस्ट्रीम क्या कर रही है इस संयुक्त राज अमेरिका के तठिये छेतरों पर बड़ा गरम प्रभाव रखती है और यहाँ पे हीट वेव तक उत्पन कर देती है यहाँ पे हीट वेव तक पैदा कर देती है यही गल्फ इस्ट्रीम जब यूरोप में जाती है शीत कालबे और यहाँ ठंडा होता है तो यहाँ पे क्या करती है यहाँ पे इसका म्रदू प्रभाव है तो यहाँ पे यह क्या हो गई लावदायक और यहाँ पे क्या हो गई यह फानी कारत यहाँ पे हो गई फानी कार्ड बताओ मुझे कैसा रहा ठीक है बैटा UPSC NCRT से बाहर निकल चुका है आप भी निकल जाओ मैं हमेशा एकी बात बोलता हूँ अभी वो NCRT पढ़ो बहुत जरूरी है लेकिन बहुत सारे बच्चों को यह लगता है कि सिर्फ NCRT पढ़ने से अभी UPSC होगा बिल्कुल नहीं होगा सिर्फ NCRT पढ़ने से नहीं होगा NCRT आपकी basic understanding के लिए बहुत जरूरी है लेकिन अपनी तयारी को मात्र NCRT तक सीमित मत रखो दिक्कत हो जाएगी यह बात फिर आपको दो सालवाद आप यह बोलोगी हाँ NCRT जरूरी तो है लेकिन pure NCRT बहुत सारे बच्चे मुझे message कर रहे हैं सर NCRT से UPSC हो जाएगा मना कैसे करूँ हाँ भी है और ना भी है होगा भी और नहीं भी NCRT बहुत जरूरी है समझो NCRT बहुत जरूरी है लेकिन सिर्फ NCRT से काम नहीं होगा तो थोड़ा थोड़ा सा अपना लेवल अपग्रेड करके चल लए मेरे साथ जिनको बिल्कुल जोगरफी नहीं आता जिनको बिल्कुल पॉलटी नहीं आता बेसिक हिस्ट्री कुछ भी नहीं पता उसको कहीं से शुरुआत करनी है तो NCRT बैस्ट है लेकिन आपको बड़ा खेल खेलना है बड़ा खेल समझ गए ना अभी सेलेक्शन वाला बड़ा खेल खेलना है मुख्या परिक्षा, answer writing अच्छी आपकी पकड सब्जेक्ट अंडरस्टेंडिंग तो थोड़ा सा उपर चलना पड़ेगा पस मेरा प्रियास यही है कि एक लेवल हम थोड़ा आगे जाके देखेंगे तो कुश्चन हमारी रेंज में आने शुरू हो जाएगे है ना जबरदस feedback है जबरदस crowd scores को देख रही है तो आप भी इसको देख सकते है एक नवेंबर से शुरू हो चुका है आज class number 4 होगी internal security पे हमारी तो शाड़े 6 बजे से साड़े 8 बजे चलती है यह class साड़े 6 से साड़े 8 चलती है यह अनकैडमी प्लस पर तो जिस भी बच्चे को एक classes देखनी है वो मेरा referral code नवीन 1 लगाके अनकैडमी को subscribe कर सकता है 23 वाले बच्चे थोड़ा serious हो जाओ समय कम बचा है अपनी तयारी में एक और दूसरे गेर में गड़ी मत चलाओ तीसरे चोथे गेर में लगाने का समय आ गया है environment and ecology पे भी मेरा plus course है अनकैडमी एप पे plus पे जाके आप देख सकते है geography optional live classes चल रही है मेरी नवीन 1 referral code से आप again geography optional का course purchase कर सकते हैं और मेरा referral code से आप Hindi medium English medium कोई भी course purchase कर सकते हैं कोई issue नहीं होगा उससे आपको उसके साथ ही ये मेरी free special classes है अभी कुछ दिनों से नहीं ले पा रहा क्योंकि मेरे batches बहुत ज़ादा है plus पे ही मेरे 2-2 घंटे के 2 batch हो जाते है रोज़रा 4 घंटा उधर फिर इधर YouTube तो जैसे ही एक आदा course मेरा plus का complete होगा वापस से special class शुरू हो जाएगी answer writing, English compulsory ओधर फिर हम test papers भी लगाएंगे plus पर मेरे course geography optional, ethics, integrity, aptitude, internal security और environment and ecology ये आप देख सकते हैं पस ध्यान लखना referral code ये ही लगेगा तो मजाएगा आपको मेरे साथ क्योंकि इस तयारी में आपको मेरे साथ जबरदस मज़ा आने वाला है बिल्कुल नमीन तवर सार आपके साथ आके खड़े हो जाएंगे जैसे ही आप ये referral code लगाते हो उसके साथ ही साथ ये कुछ free classes है disaster management, essay writing, नतिकता की अदालत and academy app पे जाके आप free of course देख सकते है और 6 November के दिन सुबह 11 बजे combat होगा आप मेरे referral code से बिल्कुल free of course पाटिसिपेट कर सकते हो top 50 बच्चों को 50%, 200 तक 30%, उसके बाद 500 तक 25% का scholarship discount है ये test series है एन academy की जबरदस मुख्या परिक्षा 2023 को target करके 25 से ज़्यादा test है हमारा performance देख सकते हो साल 2022 मुख्या परिक्षा में 57 57 के आसपास question directly directly हमारी test series से आया है शानदार evaluation model answer मिलेगा मात्र 9 मिनट के अंदर आप answer लिखना सीख जाओगे उसके साथ इसाथ last mile program है ये बिल्कुल उन बच्चों के लिए free of cost program है जो interview देगे 2022 वाला आप इसमें अन्रोल हो सकते हैं इसके features देख सकते हैं deaf analysis, mock interview, performance evaluation, panelist देख सकते हो bureaucrats भी है इसमें top educators है, professors है benefits है आपको current affairs के sessions मिलेंगे उसके बाद state specific classes मिलेगी आपके interview के videos भी आपको मिल जाएगी तो अभी मिलेंगे evening में 6 बजए unacademy plus course पर तब तक अपना ख्याल रखना और याद रखना जो हमारी next class होगी सुनो सुनो, सुनो, सुनो जो next class होगी वो हमारी Monday को होगी Monday अभी कल class नहीं होगी है ना tomorrow no class ठेक है कल YouTube वाली class नहीं होगी इस बात को धियार नखना बाई तक किया